नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूंगा ट्रेडर्स का फेवरेट काउंटर है। इनफैक्ट ट्रेडर्स तो मैंने गलत शब्द यूज कर लिया, इन्वेस्टर्स का फेवरेट काउंटर है। कहीं ना कहीं काफी सारे लोगों ने इस स्टॉक से बड़ा पैसा बनाया और काफी सारे लोगों ने इस स्टॉक में बड़ा पैसा कहीं ना कहीं गवाया भी है अभी तक। <clears throat> शेयर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे स्टॉक अराउंड आपके लिए अभी जो ट्रेड करता हुआ दिख रहा है वो three hundred, thirty three rupees seventy पैसे पे, और स्टॉक का नाम है ट्राइडेंट। ट्राइडेंट के स्टॉक की बात करें तो लगभग तैंतीस रुपये सत्तर पैसे पे आपको कल के सेशन में क्लोजिंग देता हुआ दिखा है। इस शेयर में पहले तो मैं आपको ये बताने की कोशिश करता हूं कि गिरावट आ क्यों रही है। टेक्निकल लेवल्स पे भी बात करेंगे, फंडामेंटल लेवल्स पे भी। तो पहले शुरू करते हैं फंडामेंटल लेवल्स पे, क्योंकि मैक्सिमम इन्वेस्ट ही है यहाँ पे लोगों का, ट्रेडिंग व्यू तो बहुत कम लोगों का रहता है। तो पहले इन्वेस्टमेंट पर्पस से फंडामेंटल्स जानते हैं। तो फंडामेंटल्स में अगर बात करें स्टॉक गिर क्यों रहा है, तो इसके पीछे का रीजन है, आपने देखा यूएस में प्रॉब्लम है और ये अराउंड सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट एक्सपोर्ट करता है यूएस में। और वॉलमार्ट ने क्लियरली कहा था कि अभी जो डिमांड है वो उतनी नहीं दिख रही है, इसीलिए इन जैसे टेक्सटाइल स्टॉक्स में बड़ी गिरावट आई, चाहे वो आपके लिए ट्राइडेंट हो या फिर वो आईसीआईएल हो, या वो आप देख सकते हैं मैक्सिमम टेक्सटाइल स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली है आपको, और यही कारण है इस स्टॉक के गिरने का भी। दूसरे, इसके वैल्यूएशन भी कोई ज्यादा सस्ते नहीं है। हालांकि ये स्टॉक आपको लग रहा है कि सत्तर रुपए वाला तैंतीस रुपए आ गया है, लेकिन वैल्यूएशन वाइज ये स्टॉक कोई ज्यादा सस्ता अभी भी नहीं है, ठीक है। ये तो गई नेगेटिव चीज है। अब मैं अगर पॉजिटिव चीजों की बात करूं तो स्टॉक कंपनी आगे के लिए बहुत एग्रेसिवली कह रही है कि हम एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक एक नेशनल ब्रांड बनना चाहते हैं, अपने रेवेन्यू को फाइव टाइम्स करना चाहते हैं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ पे लेके जाना चाहते हैं। और अभी जो करंटली कंपनी काम कर रही है वो सात हजार आठ हजार के रेवेन्यू पे कर रही है, यानी यहाँ से लगभग थ्री टू फोर टाइम्स का इनका जंप करने का प्लान है अगले तीन साल के अंदर। तो बड़े टारगेट्स हैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से। कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करें तो मैंने आपको वैल्यूएशंस की बात करी कि वैल्यूएशन अभी भी कोई ज्यादा सस्ते नहीं है, तो वो मैं आपको बता दूं लगभग थर्टी के पीई पे ये स्टॉक ट्रेड करता है, थर्टी थ्री पे ट्रेड कर रहा है, लगभग साढ़े सात आठ रुपए की बुक वैल्यू, यानी almost around four to five times की बुक वैल्यू पे ट्रेड करता है, तो सस्ता नहीं है। इस स्टॉक की बात करें तो इसका मार्केट कैप अराउंड सेवनटीन थाउजेंड करोड़ का है और अर्निंग पर शेयर वन का है, दो परसेंट की डिविडेंड यील्ड है। ये हो गई आपके लिए बड़ी बड़ी चीजें जो बड़े लेवल्स पे हैं। अब मैं इस स्टॉक के अगर टेक्निकल लेवल्स पे देखूं तो continue stock sideways to negative है, यानी कि या तो बिल्कुल वहीं पे घूम रहा है और नीचे जाना और थोड़ा बहुत मूव करता है तो नीचे की तरफ कर देता है, फिर घूमने लगता है, तो साइडवेज टू नेगेटिव है। कोई बड़े लेवल्स नहीं दिख रहे हैं, मींस कि नीचे की तरफ या ऊपर की तरफ कुछ ज्यादा बड़ी गिरावट नहीं दिख रही है।
लॉन्ग टर्म निवेशकों की बात करें तो यहाँ पे स्टॉक में लगभग 2-3 साल एक कंसोलिडेट हुआ है स्टॉक। 2017 से लेकर 2020 तक स्टॉक कंसोलिडेट करता है, लगभग 30% नेगेटिव रिटर्न्स भी देता है 4-5 साल। और फिर इस स्टॉक में एक बड़ा वाला मूव आया, जो वो 10 रुपए का शेयर था वो आपके लिए सीधे हो गया 70 रुपए का, 7 गुना बढ़ गया। और उसके बाद एक बड़ी वाली करेक्शन अभी ऊपर से आधा रह गया है। लॉन्ग टर्म के हिसाब से डेफिनेटली ये स्टॉक बाय एंड होल्ड वाला है, यानी कि आपके पास है, ऊपर में खरीदा है, बने रहो, पर आपको समय देना पड़ेगा, 3 साल 5 साल, डेफिनेटली मुनाफा होगा आपको। और स्टॉक 3 डिजिट में भी आएगा, मैं इतना भी जानता हूँ। तो कहीं ना कहीं इस स्टॉक में काबिलियत बहुत है, इसका रेवेन्यू, इसका प्रॉफिट कंटिन्यू बढ़ ही रहा है, बट अभी थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है। अब अगर आप केवल ये सोचते हो कि यूरोप और यूएस से जो है आईटी इफेक्ट होता है, नहीं, बहुत सारी कंपनीज है जो इफेक्ट होती हैं। जिसका रेवेन्यू एक्सपोर्ट करके ज्यादा आता है तो वो डायरेक्टली इफेक्ट होगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे चाइना से मेटल्स का लेना देना है तो उन्हें यूरोप यूएस से मतलब नहीं, उन्हें चाइना से मतलब है, लेकिन है उन्हें भी विदेश से मतलब। अब एफएमसीजी कंपनीज ऐसी हैं जिन्हें केवल भारत देश से मतलब है, तो जब भी कोई इशू आउट, आउटसाइड इंडिया होगा तो आपके लिए एफएमसीजी कंपनी सुपर्ब करती हुई दिखेंगी। इनसाइड इंडिया होगा, कुछ भी दिक्कत होगी तो वहां पे एफएमसीजी कंपनीज के लिए ही खराब होगा। तो ये आपको मोटे लेवल पे समझना चाहिए। ट्राइडेंट के स्टॉक की बात करें, अगर किसी का व्यू छोटा है तो मैं आपको एक छोटा सा स्टॉप लॉस और छोटा सा टारगेट दूं तो अभी स्टॉक में नीचे के लेवल्स ही दिख रहे हैं क्योंकि मार्केट भी करेक्ट हुई है, लेकिन मार्केट नॉर्मल होती है तो स्टॉक इनफैक्ट मंडे में एक अच्छा मूव दिख भी रहा है। स्टॉक 36 रुपीज तक आपको ऊपर में जो भी उछाल देता है आप निकल जाइए। अगर आपका व्यू 1 महीने, 2 महीने या फिर 2-4 हफ्ते का है बस, तो आपका छोटा व्यू है तो आप स्टॉक से एग्जिट ले लीजिए क्योंकि कोई मूव दिख नहीं रहा है इस स्टॉक में। तो ये इस समय मेरा व्यू बन रहा है ट्राइडेंट के स्टॉक को लेकर। लॉन्ग टर्म के लिए मैं नो टेंशन, मतलब अच्छा दिखता है, कोई इशू नहीं है। गिरावट आती है तो एवरेज करना चाहिए, इन लेवल्स पे एवरेज भी नहीं करना है, लॉन्ग टर्म का व्यू है तब भी। तो ये होगी मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.